डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम लोग दहेज प्रथा पे निबंध लिखने वाले हैं। तो यह दहेज प्रथा पर निबंध कई बार क्लास टेंथ बोर्ड्स एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, या तो फिर ऐसे भी कई कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ये क्लास टेंथ के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ऐसे भी अदर कंपटीशन के लिए भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, इसमें हम लोग जो मुख्य बिंदु कौन कौन होगा मेरा, मैं आपको पहले बता दूंगा। भूमिका होगा, बुराई, दुष्परिणाम और रोकने का उपाय होंगे। तो ये देखिए कहीं कहीं पाँच नंबर और दस नंबर में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए ज़्यादा हम लोग देर न करते हुए हम लोग वीडियो का स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, और अगर आप अभी तक हमारे Youtube Channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा लें। मैं इस तरह का और भी बहुत सारे वीडियो डाल चुका हूँ, क्लास टेंथ से संबंधित बहुत सारे वीडियो मेरे चैनल पर अवेलेबल है, आप देखें। ठीक है, तो चलिए हम लोग आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। भूमिका में क्या है देखिएगा प्यारे बच्चों, कि विवाह के अवसर पर कन्या पक्ष द्वारा वर पक्ष को उपहार के रूप में जो भेंट दी जाती है उसे दहेज कहते हैं। यह प्रथा प्राचीन काल से चली आ रही है, लेकिन आज यह प्रथा एक सामाजिक बुराई बन चुकी है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, और क्या है बुराई। यही हमारा नेक्स्ट ये मतलब टॉपिक है बुराई। आखिर इसको हम लोग बुराई क्यों कहते हैं? प्रश्न उठता है कि दहेज को बुराई क्यों कहा जाता है? क्या विवाह के समय अपनी प्यारी बिटिया को उपहार, धन, सामान, वस्त्र आदि देना गलत है? यह बिल्कुल गलत नहीं है, परंतु यह भेंट प्रेम से दी जानी चाहिए, मजबूरी में नहीं। देखिए, ये तो बात सही है कि विवाह के समय अपनी प्यारी बिटिया को हमें देना चाहिए। ठीक है, विवाह के समय जो भी धन हो मेरे पास, जो भी उपहार हो, सामान, वस्त्र हो, सब देना है, सही बात है, लेकिन यह भेंट प्रेम से दी जानी चाहिए, मजबूरी में नहीं। यह बुराई तो तब बनता है जब वर पक्ष के लोग इसे बलपूर्वक मांगते हैं और नहीं देने पर वह शादी के लिए इनकार कर देते हैं। आप लोग इस चीज को देख रहे होंगे, क्योंकि यह भी समाज में एक बहुत ही मतलब जोर शोर से आप लोग को देखने को मिल रहा होगा, हर जगह पे, हर एक घर में आपको ये चीज देखने को मिल रहा होगा। ठीक है, तो आप लोग और अगर देखिएगा, और अगर शादी कर भी ले तो बाद में कन्या को प्रताड़ित करते हैं। पहले तो शादी से पहले मतलब ये अपने मांग करते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं दहेज, या हम लोग इसे नॉर्मली भाषा में इसको तिलक भी बोलते हैं। ठीक है, तो ये हम लोग एक तरह से मांगते हैं दहेज। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे थे कि अगर शादी कर भी ले तो बाद में कन्या को प्रताड़ित करते हैं। हद तो तब होता है जब दूल्हे का भाव लगते हैं। जो जितना शिक्षित और पैसे वाला होता है उसका भाव उतना ही तेज होता है। ऐसे में कन्या का पिता करे तो क्या करे, वह दहेज की मंडी से योग्यतम वर खरीदने के लिए धन कहाँ से लाए, बस यही से इस बुराई शुरू हो जाती है। आप लोगों ने देखा होगा कि जो जितना शिक्षित है, अगर आपका सरकारी नौकरी है तो उसका दहेज, उसका मांग, उसका डिमांड और ज्यादा है। अगर सरकारी नौकरी है तो भाई दस लाख से ऊपर है। ठीक है, तो जिस जिस प्रकार जो जितना शिक्षित और पैसे वाला है उसका मांग और ज्यादा है। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं दुष्परिणाम। कि आखिर इसका दुष्परिणाम क्या क्या है, इस दहेज प्रथा का जो दहेज लिया जाता है उससे क्या क्या दुष्परिणाम होते हैं, हम लोग ये देखते हैं। वर्तमान समय में दहेज प्रथा लड़कियों के लिए अभिशाप बन गया है। आज इस दहेज प्रथा के दुष्परिणाम इतना भयावह हो गया है कि लोग लड़की को जन्म देने से भी हिचकिचाने लगे हैं। आप लोग देख रहे होंगे कि कितना लोग ये करता है कि यह बेटी जन्म ली है, इसी दहेज के चलते। देखिए, आज दहेज प्रथा के कारण ही भ्रूण हत्या इतना अधिक हो रहा है। आप लोग देख रहे हैं कि लड़की को जन्म से पहले ही मार दिया जाता है। क्यों? आज इसी दहेज प्रथा के कारण। यहाँ तक कि कई बार वर पक्ष के लोग दहेज के लिए इतना प्रताड़ित कर देते हैं कि कन्या आत्महत्या तक कर लेती है। देखिए, अगर शादी कर भी ले, आप लोगों को मैं बताया अभी कुछ देर पहले कि लोग शादी कर भी लेगा तो बहुत प्रताड़ित करते हैं और इतना ज़्यादा प्रताड़ित कर देते हैं कि कन्या आत्महत्या करने पर भी मजबूर हो जाती है। ठीक है, कहीं कहीं तो दहेज के लिए वर पक्ष के लोग कन्या को जलाकर भी मार देते हैं। अब कई बार न्यूज़पेपर में, अखबार के माध्यम से सुने होंगे कि दहेज के लिए आजकल तो रोजाना ही खबरें ये आती हैं कि दहेज के लिए मतलब अपनी बहू को जलाकर मार डाला, जहर देकर मार डाला, मार डाला, मतलब बहुत इस तरह की घटना आपको सामने आती है। इसका दुष्परिणाम है, ये सभी आप लोग खुद देखते होंगे। यह क्या है, दहेज का दुष्परिणाम है। देखिए, कई बार लड़की के पिता दहेज की राशि जुटाने के लिए गलत कदम भी उठा लेते हैं। आप लोग देख रहे होंगे क्या है, मतलब लड़की के पिता दहेज की राशि जुटाने के लिए कुछ गलत काम भी कर देते हैं। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं अपने लास्ट टॉपिक पे, जो कि आपका लास्ट टॉपिक हम लोग का होने वाला है रोकने के उपाय। ठीक है, सो अब हम लोग देखेंगे इसका रोकने का क्या क्या उपाय हो सकते हैं। तो देखिए, मैं आपको एक बार फिर से बता दूं कि वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजिए। ठीक है, इस दहेज प्रथा को रोकने के लिए सबसे पहले हम लोगों को अपने आप को जागरूक करने की जरूरत है। देखिए, सिर्फ कहने से नहीं होगा, हमें सबसे पहले अपने आप को सुधारने की जरूरत है, सबसे पहले अपने आप को जागरूक करने की जरूरत है। देखिए, वैसे तो सॉरी वैसे तो इस दहेज प्रथा को रोकने के लिए सरकार ने कई सारे कानून और योजना भी बनाई है, लेकिन अफसोस इस बात की है कि लोग इसके प्रति जागरूक नहीं हो रहे हैं और कई लोग तो जानकर भी अनजान बनते हैं। हम जानते हैं कि हमें दहेज लेना और दहेज देना यह एक तरह से सामाजिक बुराई है, एक कानूनी अपराध है, लेकिन फिर भी हम वहाँ पे आवाज़ नहीं उठाते हैं, अपने आवाज़ को दबा देते हैं। ठीक है, हम लोग न उस पर मतलब कहीं कंप्लेन कर पाते हैं, न किसी को बता पाते हैं। ठीक है, यह प्रथा तभी समाप्त होगा जब हम यह निश्चय करेंगे कि न तो हम दहेज लेंगे और न ही दहेज देंगे। तो प्यारे बच्चों, आप लोग बताइएगा कमेंट करके कि यह निबंध आपको कैसा लगा, इसमें क्या कुछ गड़बड़ थी, आप लोग जरूर हमें बताएंगे। आप लोग हमें जरूर गेस करेंगे कि आपको यहाँ पे सुधारने की जरूरत थी या फिर आपको अच्छा लगा हो तो जरूर कमेंट करें। ठीक है, आप लोग हमें जरूर बताएं। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।